दोस्तों, इस बार हम radiomanmeet में लेकर आए हैं होली का एक और रंग। पिछली बार हमने कुछ फिल्मों की बात की थी, इस बार हम बात करेंगे भारतीय चित्रकला की, यानी लघु चित्रकला और लोक कला और उसके अंदर होली का चित्रण किस तरह से किया गया है, आज कुछ उस पर बातें करते हैं। आइए, आप सबका स्वागत है एक नए सफर पे, फिर हम चलते हैं।
होली के रंग जीवन के सभी क्षेत्रों में मिलते हैं। लोक गीतों और लोक कलाओं में होली का विशद चित्रण किया गया है। भारतीय कलाओं में देखें तो लघु चित्रकला की सभी शैलियों में होली से संबंधित चित्र मिलते हैं। भारतीय लघु चित्रकलाओं में कई तरह की शैलियाँ लोकप्रिय हैं, जिनमें से कुछ राजस्थान से संबंधित है। बूंदी की शैली, किशनगढ़ी, अलवर की, अजमेर की अलग शैली रही है। इसके अलावा कांगड़ा एक मशहूर लघु चित्रकला शैली है और मुगल चित्रकला भी उतनी ही लोकप्रिय रही है। लघु चित्रों में ज़्यादातर होली दृश्यों में कृष्ण लीलाओं को दिखाया गया है, यानी कृष्ण, राधा और गोपियाँ और ग्वाल बाल होली खेलते हुए दिखाए गए हैं। कांगड़ा कलम यानी कांगड़ा के लघु चित्रों में हम देखते हैं कि होली के दृश्यों में जहां नायक नायिका यानी कृष्ण, गोपियां, राधा, इन सब के चित्रण में श्रृंगारिकता का इस्तेमाल किया गया है, प्रयोग किया गया है, वहीं साथ ही पार्श्वभूमि में, पृष्ठभूमि में हम देखते हैं कि प्रकृति को हरा भरा रंग बिरंगा दिखाया गया है। मुगल शैली के चित्रों में आमतौर पर दरबारों में मनाई जाने वाली होली का चित्रण मिलता है, यानी नवाबों की होली, बादशाह बेगमों की होली उसमें दिखाई गई है। वाजिद अली शाह लखनऊ के जो नवाब थे वो खूब होली खेलते थे और उनको लेकर के कई चित्र भी हमें देखने में मिलते हैं।